Hello friends, welcome to my YouTube channel Simar Cooking Studio. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी होममेड चॉकलेट्स की रेसिपी जो कि बहुत इजी है घर में बनाना। आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी बनाना। रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किए हैं डार्क कंपाउंड चॉकलेट और milk compound chocolate, cashew nuts, almonds और बटर। इन सबसे हम बनाएंगे आज चॉकलेट होममेड। सबसे पहले हम हाफ टेबलस्पून ऐड करेंगे बटर। बटर को अच्छे से मेल्ट करेंगे और इसमें रोस्ट करेंगे हमने बादाम और जो काजू बारीक चॉप कर कर रखे हैं, इन्हें हम दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने से इनकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। रोस्ट हो चुके हैं नट्स, अब हम इन्हें प्लेट पर निकाल लेंगे। अब हम बॉयल होने के लिए पानी रख देंगे। जब तक पानी बॉयल होता है तब तक हम कंपाउंड चॉकलेट्स को पैकेट में से निकाल लेंगे। सबसे पहले हम डार्क कंपाउंड चॉकलेट निकालेंगे, इसकी दो बार हम यूज़ करेंगे। और मिल्क कंपाउंड चॉकलेट मोडे का मैंने यूज़ किया है, कंपनी मोडे का, और इसकी हम वन एंड हाफ बार यूज़ करेंगे क्योंकि हमारे घर में डार्क चॉकलेट बहुत अच्छी लगती है बच्चों को। आप अपने अकॉर्डिंग मिल्क ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं या डार्क ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। अब हम डबल बॉयलर की हेल्प से इसे मेल्ट करेंगे। आप इसे माइक्रोवेव में भी एक मिनट के लिए कर सकते हैं। अब हम इसमें नट्स ऐड करेंगे। मैंने बर्तन स्टील का यूज़ कर लिया क्योंकि उसमें मिक्स नहीं हो रहा था। अब हम नट्स को मिक्स करेंगे। देखिए डार्क चॉकलेट और मिल्क चॉकलेट दोनों अच्छे से मेल्ट हो चुकी हैं। अब हम इन्हें फिल करेंगे। यहाँ पर मैंने सिलिकॉन मोल्ड यूज़ किया है। अब हम इन सिलिकॉन मोल्ड्स जिसमें अलग-अलग डिज़ाइन बने हुए हैं उसमें ऐड करेंगे चॉकलेट मेल्ट की हुई फिलिंग। सिलिकॉन मोल्ड में हम स्पून की हेल्प से मेल्ट की हुई चॉकलेट डाल देंगे। ध्यान से डालें क्योंकि चॉकलेट बहुत गर्म है। बस इसी तरह से हम मोल्ड को फिल कर लेंगे। मैंने मोल्ड को अच्छे से मेल्टेड चॉकलेट से फिल कर लिया है। अब हमारे पास एक और हार्ट शेप सिलिकॉन मोल्ड है, इसमें भी हम ऐड कर लेंगे मेल्टेड चॉकलेट। सभी हार्ट्स को इसी तरह से हम फिल कर लेंगे मोल्ड के।
बस स्पून की हेल्प से हमें मोल्ड में डाल देना है। मैंने दोनों मोल्ड में फिल कर ली है मेल्टेड चॉकलेट। थोड़ा सा टैप करेंगे और एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे फ्रिज में रखेंगे, फ्रीज़र में नहीं रखना। एक से डेढ़ घंटे के बाद देखिए चॉकलेट सेट सेट हो चुकी है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। इस तरह से हमें सिलिकॉन मोल्ड से निकाल लेना है। देखिए नीचे से ऊपर प्रेस करना है मोल्ड को ऐसे। बस देखिए चॉकलेट कितनी अच्छी बनी है, कितने अच्छा डिज़ाइन आए हैं। अलग अलग डिज़ाइन की हमारे पास होममेड चॉकलेट रेडी हो जाती हैं इस तरह से। बिल्कुल इजी है बनाना, बस चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है कि हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे मेल्ट करना होता है ध्यान से। इसी तरह से हम हार्ट शेप चॉकलेट जो हमने बनाई है इसे भी हम डीमोल्ड कर लेंगे। कितना अच्छी शेप आई है। आप भी फ्रेंड्स घर में इसी तरह से चॉकलेट बहुत इजी और बहुत ही सस्ते दाम पर कम खर्चे में बना सकते हैं। आप देख लीजिए मैंने 50 चॉकलेट्स इतनी कंपाउंड चॉकलेट में बनाकर रेडी की हैं। देखिए कितनी अच्छी शेप आई है, कितने अलग अलग शेप्स के हमारे पास बच्चों के फेवरेट चॉकलेट रेडी हुए हैं। अब हम इन्हें रैप करेंगे। मैंने इसे रैपिंग पेपर जिसमें हम खाना रैप करते हैं उसमें ऐड किया है रैपिंग पेपर में। आप चाहे तो बाज़ार से जो मिलते हैं रैपिंग पेपर अलग अलग कलर्स के उसमें डाल सकते हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और 50 चॉकलेट्स बनकर रेडी हुई हैं। अगर फ्रेंड्स आपको हमारी आज की होममेड चॉकलेट्स की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.